नमस्कार दोस्तों, Vijay Academy में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज मैं आपके लिए एक नोटिफिकेशन लेकर आया हूँ और वो जो नोटिफिकेशन है वो है उत्तराखंड ASSISTANT ACCOUNTANT का जो नोटिफिकेशन निकल चुका है और इसकी लास्ट डेट जो है वो सत्रह नवंबर है। तो अगर आपने अभी तक इस एग्ज़ाम के लिए फॉर्म नहीं फिल किया है तो ज़रूर से फिल कर दीजिएगा। काफ़ी अच्छी वैकेंसी आई है इसमें। और मैं इस नोटिफिकेशन को अभी क्यों लेकर के आया हूँ, तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि आप कैसे प्रिपरेशन कर सकते हैं इस पूरी एग्ज़ाम की। फरवरी में इसकी एग्ज़ाम है तो अभी हमारे पास काफ़ी अच्छा समय है। फरवरी में मिड तक आपके पास समय है और पूरा दिसंबर समय है और अभी पंद्रह दिन, मतलब अभी भी अगर आपके पास देखा जाए तो आपके पास देखिए नवंबर में पंद्रह दिन है आपके पास, दिसंबर है और फिर पंद्रह दिन है, तो अप्रोक्सीमेटली अगर देखा जाए तो आपके पास अभी भी सिक्सटी डेज हैं, पूरे सिक्सटी डेज, सिक्सटी डेज हैं। तो इन सिक्सटी डेज में आप कैसे प्लानिंग, कैसे इसकी प्लानिंग कर सकते हैं, कैसे पढ़ाई कर सकते हैं और मैं आपका क्या इसमें हेल्प कर सकता हूँ, मैं ये भी बताने के लिए आया हूँ। तो देखिए, एक तो मैं ये बता दूँ कि इस एग्ज़ाम की पूरी प्रिपरेशन मैं आपको करवा दूंगा, पूरी प्रिपरेशन मैं करा दूंगा, ठीक है, पूरी प्रिपरेशन करेंगे और सारे जितने भी टॉपिक इसमें दिए रहेंगे, इसलिए आप इस वीडियो को देखिएगा, सारे जितने भी टॉपिक दिए गए हैं उनके मैं आपको MCQ practice session, MCQ practice session लेकर के आऊँगा, ठीक है। एक तो ये चीज़ें लेकर के आएंगे और क्या लेकर के आएंगे, एमसीक्यू प्रैक्टिस सेट लेकर के आएंगे एक तो। इसके साथ साथ क्या लेकर के आऊँगा मैं पहले, और इसके अलावा इसमें जो मैं लेने वाला हूँ वो लेने वाला हूँ आपके सारे नोट्स, सारे जो नोट्स होंगे वो नोट्स भी मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा इसके लिए। और सबसे बड़ी जो चीज़ है इसमें है वो है वीडियो क्लासेस। जी हाँ, तो वे वीडियो क्लासेस सारे टॉपिक्स की टॉपिक बाय टॉपिक हम वीडियो क्लासेस लेंगे इसकी, एक एक चैप्टर की, जो भी चैप्टर इसमें दिए हुए हैं मैं अभी उनको भी बाइफरकेट कर दूंगा। और सबसे पहले टॉपिक मैं कौन से ले रहा हूँ मैं वो भी आपके लिए बता दूंगा, तो आप वो भी, तो इसलिए आप Vijay Academy से जुड़ जाइए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। और तो सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे, देखिए अब मैं बता देता हूँ आपको मैं कैसे पढ़ाने वाला हूँ और कौन से टॉपिक हम कैसे कवर करेंगे ये भी मैं बताने वाला हूँ। तो देखिए सबसे पहले हम जो कवर करेंगे वो कवर करेंगे वीडियो, पहले हम देखेंगे उसके वीडियो क्लासेस। मैं आपको सबसे पहले क्या देने वाला हूँ, उसके वीडियो क्लासेस। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद आपको मैं कराऊंगा एमसीक्यू प्रैक्टिस, ठीक है। और फिर मैं क्या करूँगा, फिर मैं कोशिश करूँगा कि आपको मैं इसके नोट्स भी प्रोवाइड करा दूँ, ठीक है, नोट्स भी प्रोवाइड करा दूँ। ये दो चीज़ें तो कन्फर्मली मैं आपको देने वाला हूँ, वीडियो क्लासेस, ठीक है, और एमसीक्यू बुकलेट। वीडियो क्लासेस पूरी वीडियो क्लास एमसीक्यू तो सारे ही टॉपिक के डिटेल्ड में आपको मिलेंगे और वीडियो क्लासेस में मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको मैं सारे टॉपिक के कवर करा दूं, ठीक है, सारे टॉपिक, ऑलमोस्ट सारे टॉपिक के मैं कवर करा दूंगा आपको वीडियो क्लासेस, ठीक है। और एमसीक्यू बुकलेट, एमसीक्यू जो प्रैक्टिस सेट है वो तो कराएंगे, और ये कोशिश करूंगा मैं कि ये भी आपको मैं तीसरे नंबर पे जो नोट्स हैं, इससे रिलेटेड नोट्स हैं, वो भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूँ ताकि आपकी और अच्छे से ग्रिप हो जाए।
ये तीनों चीज़ें मैं आपको देने वाला हूँ ताकि आपकी बहुत अच्छे से प्रिपरेशन हो और आप इसमें सिलेक्शन लें। ये काफ़ी अच्छी एग्जाम है, कॉमर्स बेस्ड एग्जाम है। कॉमर्स की एग्जाम बहुत कम आती है जिसमें एम कॉम, बी बी ए और एम कॉम या बी कॉम लिया हुआ हो, ऐसी स्पेसिफिक एग्जाम बहुत कम आती है। और बाद में इसमें आपको जो एक और चीज़ ध्यान रखनी है वो है आपका टाइपिंग टेस्ट होगा बाद में हिंदी का, तो उसको भी ध्यान में रखना है। तो उसके लिए मैं आपको ये कहूँगा कि देखिए पहले आपको क्या फोकस में होना चाहिए, अभी, अभी के लिए क्या फोकस में होना चाहिए, अभी के लिए आपके लिए ये फोकस में होना चाहिए। और साथ ही साथ आधा या एक घंटा आप उस पर भी फोकस करें, क्योंकि हिंदी टाइपिंग है तो एकदम से हिंदी टाइपिंग नहीं होती है, तो ये करिएगा। और जैसे ही जब आपका एग्जाम इधर हो जाए फिर, क्योंकि देखिए एग्जाम होने के बाद समझ में आ जाएगा आपको कि कितने मार्क्स आए हैं, क्या लग रहा है सिलेक्शन का। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, अगर आपको आप जो सेफर जोन में है तो आप इसकी प्रिपरेशन कर सकते हैं, टाइपिंग टेस्ट लगा कर काम कर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आप ये अप्रोच रखने वाले हैं। अब हम क्या टॉपिक कवर करेंगे ये आप मुझे बता दीजिए। अभी जो मेरा है कवर करने का आपके लिए, जो सबसे पहले टॉपिक हम इसके इस एग्जाम से रिलेटेड कवर करेंगे तो वो कवर करेंगे, जो मैं बता देता हूँ कि कौन से कवर करेंगे। अगर आप बोलेंगे तो मैं बेसिक से चालू कर दूंगा। तो देखिए बुक कीपिंग एंड ACCOUNTANCY का पहला यूनिट दिया हुआ है, उसमें बुक कीपिंग क्या होती है, बेसिक नॉलेज ऑफ अकाउंटिंग दिया है, टर्मिनोलॉजी क्या होती है, concept of capital expenditure, revenue expenditure क्या होता है, प्रोसेस ऑफ जनरल, मतलब जो पूरी एक बुक कीपिंग स्टार्ट होती है जीरो से वो पूरी दिया हुआ है। बैंक रिकंसिलेशन फिर क्या होता है, ठीक है, रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर, ये सारी चीज़ें इसमें दी हुई है। डिप्रिसिएशन अकाउंटिंग दी हुई है और फाइनल अकाउंट और सोल प्रोप्राइटर का जो अकाउंट है उन्होंने, और नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, पार्टनरशिप और पार्टनरशिप पूरा दिया हुआ है। तो ये आ गया इसमें ACCOUNTANCY में। इसके बाद आएगा एडवांस अकाउंटिंग, जो अकाउंट का एडवांस पार्ट होता है वो यहाँ पर आ जाएगा, जैसे कंसाइनमेंट अकाउंटिंग और hire purchase, royalty account, branch account, ठीक है, जॉइंट वेंचर, कंसाइनमेंट अकाउंटिंग, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आ जाएगी। इसके बाद आएगा कॉर्पोरेट अकाउंटिंग, ठीक है, इसमें कॉर्पोरेट अकाउंट्स में क्या, वही इशू ऑफ शेयर, डिबेंचर, ये सारी चीज़ें इसमें आ जाएगी। Amalgamation, absorption, reconstruction, holding company, liquidation of company और profit and profit and loss of prior incorporation और पोस्ट इनकॉर्पोरेशन। मतलब इसमें क्या होता है कि कंपनी बनने के पहले कौन से एक्सपेंसेस होते हैं, बाद में कौन से एक्सपेंसेस होते हैं, उससे रिलेटेड। और देखिए सबसे अच्छी बात क्या है यहाँ पर, सबसे अच्छी बात है मार्क डिस्ट्रीब्यूशन। हमको पूरा मार्क पता है कि हम क्या है ना, जो टॉपिक कर रहे हैं उसमें से कितने मार्क्स का क्वेश्चन पूछेंगे और कभी कोई सा टॉपिक छोड़ रहे हैं तो उसमें से कितने मार्क्स का हमको नुकसान होने वाला है। ये सबसे अच्छी बात है, ये सबसे गहरी बात है। और सबसे अच्छी बात मुझे इस, इस सिलेबस जारी करते समय जो लगी है वो यही लगी है कि इन्होंने पहले से ही बता दिया है कि अगर आप एक टॉपिक, इस टॉपिक को कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर कितने मार्क्स मिलेंगे। मतलब सबसे अच्छी बात यह है कि एग्जामिनर ने जब कोर्स बनाते समय पूरा ध्यान रखा है, ताकि कई बार ऐसा होता है कि एग्जाम लेते हैं तो कोई टॉपिक ज़्यादा पूछ लिया जाता है, कुछ टॉपिक कम पूछ लिया जाता है, तो आप इसमें अपने आप को पूरा अच्छे से पढ़कर जाएंगे और पूरा ही हर एक टॉपिक को कवर अप करेगा यहाँ पर एग्जामिनर। मतलब ऐसा नहीं होगा कि कोई सा टॉपिक ही छूट जाएगा, आप पढ़ के गए और वहाँ से क्वेश्चन ही नहीं मिला। देखिए सबको छः छः नंबर उन्होंने दिए हुए हैं। इसके बाद आएगा कॉस्ट अकाउंटिंग, ठीक है, ये कॉस्ट अकाउंटिंग आएगा। और इसके बाद क्या आएगा, financial management and management accounting, ठीक है, मतलब इसमें financial management, time value of money, bond valuation, equity valuation, डिसीजन मेकिंग, ये सारा आएगा। और इसके बाद आएगा टैक्स लॉस और AUDITING, ठीक है, टैक्स लॉस और AUDITING आएगा। और इसमें क्या आएगा, गुड्स एंड सर्विस टैक्स और ये सारा T D S T C S आएगा। और इसके बाद आएंगे सारे जो हैं एक्ट आएंगे, इसके बाद सारे एक्ट आएंगे, जिसमें इन्होंने कितने एक्ट दिए हैं, इंडियन इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट दिया हुआ है, सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट दिया हुआ है, पार्टनरशिप एक्ट दिया हुआ है, और क्या दिया हुआ है, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट दिया हुआ है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट दिया हुआ है, कंपनीज एक्ट दिया हुआ है, कस्टमर प्रोटेक्शन एक्ट दिया हुआ है, सेबी और आईडीआर एक्ट दिए हुए हैं। अब देखिए इसमें जो सबसे बड़े बड़े एक्ट हैं वो मैं आपको बता दूं कि ये जो बड़े एक्ट हैं, जैसे कंपनीज एक्ट, कंपनीज एक्ट अपने आप में एक इतना बड़ा एक्ट है कि उस पर पूरी एग्जाम ली जा सकती है, इतना बड़ा एक्ट है ये खुद ही अपने आप में। और सेबी भी बहुत बड़ा एक्ट है। और उसके बाद आईआरडीए एक्ट। तो देखिए इसको हम रिलेवेंट रिलेवेंट पढ़ेंगे, इन इन टॉपिक को रिलेवेंट पढ़ेंगे, बाकी सबको तो हम पूरा की पूरा ही पढ़ लेंगे, ठीक है, समझ में आया आपको। इसके बाद बात करते हैं हम AUDITING की। AUDITING पे बात करते हैं तो AUDITING में उन्होंने दिया हुआ है कि ऑडिटर की क्वालिफिकेशन, ऑब्जेक्ट क्या होता है, AUDITING का प्रिंसिपल क्या होता है, और ये देखिए removal, remuneration, right and duties of company auditor, internal check, internal auditor, vouching verification, ये सारा ही हम पढ़ने वाले हैं। और इसके बाद आएगा फंडामेंटल्स ऑफ इकोनॉमिक्स और बिजनेस मैनेजमेंट। सबसे अच्छी बात इस एग्जाम की ये है कि कभी कोई सी आपकी एक यूनिट कमज़ोर पड़ रही है तो आप घबराइएगा नहीं, क्योंकि देखिए जो आपकी यूनिट कमज़ोर पड़ रही है उसमें से कितने मार्क्स का है ये आपको पता है, एग्जाम में कितने मार्क्स का आपसे एग्जामिनर पूछने वाला है। तो कई बार होता है बच्चों का कि कुछ छूट जाता है, कुछ नहीं अच्छे से पढ़ पा रहे हैं, तो आपको पता है कि आप कितने मार्क्स लूज़ करेंगे, तो इससे अभी आपकी प्रिपरेशन की एक प्लानिंग करके आप बैठ सकते हैं, ठीक है। और बिजनेस स्टैटिस्टिक्स आएगा इसके बाद, और इसके बाद आता है मनी बैंकिंग और फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट। इसमें money Indian issue of issue से करेंसी नोट कैसे इशू होते हैं, types and functions of bank, ये सारा पूरा जो मनी मार्केट है उसको यहाँ पर कवर किया गया है। और फिर आ जाता है बाद में कम्युनिकेशन, बिजनेस कम्युनिकेशन के अंतर्गत आ जाता है। और सबसे बाद में जो आती है वो आती है हिंदी। देखिए हिंदी का, हिंदी जो आ रही है वो 20 मार्क्स की आ रही है और 80 मार्क्स का जो है अकाउंट्स है। तो देखिए हिंदी जो इसमें दिया हुआ है जैसे विलोम, वर्तनी शुद्धनी, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, तत्सम तद्भव दिया हुआ है, पर्यायवाची शब्द दिए हुए हैं। ये मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो हिंदी इन्होंने 20 मार्क्स की दी है, यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ ये हिंदी इतनी सरल इन्होंने दी हुई है कि अगर आप इसको थोड़ा भी अच्छा पढ़ लेंगे ना तो 20 में से आप मिनिमम 15 मार्क्स ले आएंगे। और हो सकता है कि अगर आपने प्रॉपरली इसको पढ़ लिया ना तो 20 में से आप 20 मार्क्स भी ला सकते हैं, 18 भी मार्क्स ला सकते हैं, मतलब 15 मार्क्स तो आप इसमें ला ही सकते हैं। तो देखिए जहाँ पर मार्क्स मौका मिले वहाँ ले लेना। और अच्छी बात यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि देखिए यहाँ पर आपसे कुछ और नहीं पूछा जा रहा, मतलब यहाँ पर इंग्लिश नहीं है, यहाँ पर स्टेटिक्स नहीं है, यहाँ पर गणित नहीं है जो डिफिकल्ट पढ़ते हैं बच्चों को, रीजनिंग ये सब चीज़ें जो डिफिकल्ट पड़ती है वो कुछ नहीं है। आपसे आपका कोर एरिया का उन्होंने कंसेप्ट पूछे हैं जो हम पढ़ रहे हैं इतने सालों तक, वो सारे यहाँ पर कवर किए हैं। तो अच्छे से करिएगा और इसकी कोई फीस भी नहीं ली, ली गई है तो ज़रूर से भरिएगा। और इतने दिन जो मिले हुए हैं अभी 2 महीने, उनमें आप अच्छे से पढ़िएगा। मेरी तरफ से आपको इनसे रिलेटेड सारे वीडियो मैं बनाने की कोशिश करूंगा। बस आपसे ये चाहिए कि आपको कौन से टॉपिक चाहिए, और अगर आपको नहीं कर पा रहे हैं, आप सपोर्ट करिए ताकि हम और ज़्यादा इसको अच्छे से बना पाएँ और ज़्यादा मुझे भी आपको वीडियो प्रोवाइड करने में मज़ा आए, क्योंकि देखिए ज़्यादा लोग होते हैं तो हमें अच्छा लगता है और ज़्यादा कॉम्पिटिशन भी होता है, ज़्यादा लोग होते हैं तो फिर हम अपने आप को ज़्यादा इन्हांस कर पाते हैं। ठीक है, तो अब जो मैं यूनिट स्टार्ट करने वाला हूँ इस क्लास के लिए, वो मैं स्टार्ट करने वाला हूँ टैक्सेशन। जी हाँ, मैं सबसे पहले क्या स्टार्ट करने वाला हूँ, मैं स्टार्ट करने वाला हूँ टैक्सेशन लॉज और AUDITING. ये वाली जो यूनिट है, मैं इस यूनिट को उठाऊंगा सबसे पहले। बारह मार्क्स की यूनिट है, इसमें हम क्या कवर करेंगे सबसे पहले देखिए मैं बता देता हूँ। मैं INCOME_TAX वाला जो पोर्शन है और जीएसटी वाला पोर्शन है, तो हम इसको सबसे पहले कवर करेंगे। एक्ट को हम बीच बीच में पढ़ेंगे, क्योंकि देखिए एक्ट हम पढ़ने लग जाएंगे तो एक्ट में हम ज़्यादा टाइम देना दें शुरू में, इसलिए मैं एक्ट, इनको जो एक्ट दिए हुए हैं ये वाले एक्ट को हम बीच बीच में करेंगे। ये दोनों हम कवर करने के बाद फिर क्या करेंगे, फिर हम आ जाएंगे अकाउंट्स में। अकाउंट्स में आ जाएंगे, या जैसा आप कहेंगे कि हमको ये वाली यूनिट सबसे पहले पढ़नी है सर, तो वो मैं यूनिट पढ़ा दूंगा जैसे ही मैं आपसे कनेक्ट होऊंगा। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर से कमेंट करिएगा, और आप कहाँ से हैं उत्तराखंड में वो भी लिखिएगा, और आपको जो भी हेल्प लगे मुझसे वो हेल्प के लिए भी आप मुझसे बोल सकते हैं कि सर ये वाली यूनिट पढ़ा दीजिए, हमें यहाँ दिक्कत आ रही है, तो हम वो भी कवर करेंगे। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही था। ज़रूर से अच्छे से पढ़िएगा। अभी भी अगर आप छः से आठ घंटे की स्टडी कर लेंगे तो आप निकाल सकते हैं, देखिए निकाल सकते हैं। और एग्ज़ाम में बहुत दिनों दिनों में आती है, बहुत टाइम में आती है, तो जब भी, भी कोई सी एग्ज़ाम आए और अगर आपका पूरा फोकस है गवर्नमेंट जॉब में जाने का, तो पूरी शिद्दत से पढ़िए। देखिए पूरी शिद्दत से पढ़िएगा, अपनी तरफ से एफर्ट दीजिएगा, क्योंकि जब भी, भी आप हार्डवर्क करते हो और अपनी तरफ से एफर्ट देते हैं तो सामने से रिजल्ट अच्छे आते हैं। ये मेरा पर्सनल अनुभव है, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ। तो अपनी तरफ से एफर्ट दीजिएगा, हंड्रेड परसेंट दीजिएगा, अपना हंड्रेड परसेंट दीजिएगा। इस एग्जाम में भी हंड्रेड मार्क्स का पेपर है, तो आपको भी अपना हंड्रेड परसेंट देना है बस। ये मार्क्स भी हंड्रेड है और आपको भी अपना हंड्रेड मार्क्स हंड्रेड परसेंट देना है। तो जब हंड्रेड से हंड्रेड परसेंट से हंड्रेड मार्क्स का पेपर दिया जाएगा तो कुछ अच्छा ही बाहर निकलेगा। ठीक है, तो इस अप्रोच से पढ़िएगा और मेरी तरफ से आपको बहुत सारी शुभकामनाएं हैं कि आप अच्छा पढ़ेंगे और सिलेक्शन लेंगे, फिर मुझे कमेंट भी करेंगे। तो अभी के लिए इतना ही, और जो मैंने आपको बताया कि हम सारा कवर करेंगे। सबसे पहले हम कवर करेंगे यहाँ पर गुड्स एंड सर्विस टैक्स और INCOME_TAX कवर करेंगे। उसके बाद हम जाएंगे कहाँ, अकाउंट्स में। अकाउंट्स में आप जो भी टॉपिक मुझसे बोलेंगे कि सर हमें ये टॉपिक पढ़ना है, मैं वो टॉपिक आपको ज़रूर से पढ़ा दूंगा। ठीक है, सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं, आने वाली क्लास में मैं कल से या आज रात से ही आपके लिए क्लास ले आऊँगा और वो क्लास लेकर आऊँगा मैं जीएसटी पर। ठीक है, जीएसटी पर हम जीएसटी पढ़ेंगे, जीएसटी का मीनिंग पढ़ेंगे, स्ट्रक्चर पढ़ेंगे क्या होता है, और इसमें फिर धीरे धीरे करके सारा पढ़ लेंगे। Supply, procedure of, procedure of registration क्या होता है, प्लेस ऑफ सप्लाई क्या होता है, service, place of supply, TDS, TCS, GST के अंदर भी टीडीएस टीसीएस करता है तो वो भी हम पढ़ेंगे और उसके रिटर्न पढ़ लेंगे, और इनपुट टैक्स क्रेडिट और ई वे बिल।
ठीक है, ये सारी चीज़ें हम एक एक करके इसको कवर करेंगे, जीएसटी ख़त्म करेंगे हमारी आने वाले क्लासों में, और उसके बाद हम क्या कवर करेंगे, उसके बाद हम करेंगे INCOME_TAX, ठीक है। और उसके बाद फिर हम किस पर आएंगे, फिर जो आपके सामने सारी यूनिट्स हैं इन पर आएंगे। आप बोलेंगे सर बुक कीपिंग उठा लीजिए सबसे पहले, हम उसे उठा लेंगे। आप कहेंगे नहीं सर हमें पहले कह रहे ना फाइनेंशियल मैनेजमेंट और मैनेजमेंट अकाउंटिंग पढ़ना है, तो हम सबसे पहले इसे उठा लेंगे, ठीक है, ठीक है। तो ये सारा है इस वीडियो के लिए। या आप कहेंगे AUDITING, तो जो भी आप जैसा भी आपकी तरफ से मुझे इनपुट मिलेगा मैं वैसे आपके लिए वीडियो क्लासेस लेकर के आऊँगा। तो चलिए वीडियो ज़्यादा लंबा ना करते हुए इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। तो Vijay Academy के साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। और अगर अभी तक आपने यहाँ तक आ गए हैं और आपने लाइक नहीं किया तो ज़रूर से लाइक करिएगा, ठीक है, और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। आने वाले समय में मैं वीडियो लेकर के आ रहा हूँ, ठीक है। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Vijay Academy के साथ बने रहने के लिए धन्यवाद।